दोस्तों, अभी चुनाव के नतीजे नहीं आए हैं, लेकिन विपक्षी दलों सहित कांग्रेस संभावित समीकरणों को लेकर गोलाबंदी में जुटी हुई है। आंध्र प्रदेश के सीएम चंद्रबाबू नायडू इस मुहिम में काफी ऐक्टिव है। वो पिछले 24 घंटे में दो बार राहुल गांधी से मुलाकात कर चुके हैं, अब Sonia Gandhi से मुलाकात करने वाले हैं। वहीं दूसरी ओर कांग्रेस ने दूसरे दलों से वार्ता के लिए अपने पांच सीनियर नेताओं का कोर ग्रुप बनाया है। इसमें पूर्व वित्त मंत्री पी चिदंबरम, पूर्व केंद्रीय मंत्री गुलाम नबी आजाद, कांग्रेस के कोषाध्यक्ष Ahmed Patel, मध्य प्रदेश के सीएम कमलनाथ और राजस्थान के सीएम अशोक गहलोत शामिल हैं। दोस्तों, आगामी सरकार की चाबी समझी जा रही है कि वो वाईएसआर कांग्रेस अध्यक्ष जगन मोहन रेड्डी, तेलंगाना राष्ट्र समिति के अध्यक्ष चंद्रशेखर राव और बीजू जनता दल अध्यक्ष नवीन Patnaik के हाथों में हो सकती है। ऐसे में कांग्रेस ने इन नेताओं से बातचीत के लिए एक कोर ग्रुप बनाया है और अलग-अलग नेताओं को अलग-अलग नेताओं से बातचीत की जिम्मेदारी दी गई है। जहां अशोक गहलोत और Ahmed Patel को पश्चिम बंगाल के सीएम Mamta बनर्जी से बात करने की जिम्मेदारी दी है, वहीं डीएम के अध्यक्ष स्टालिन और जगन मोहन रेड्डी से बात करने का जिम्मा पी चिदंबरम के पास है। वहीं शरद पवार और चंद्रबाबू नायडू से तालमेल का जिम्मा Ghulam Nabi Azad संभाल रहे हैं। ओडिशा के सीएम नवीन Patnaik को साधने के लिए दून स्कूल के उनके मित्र कमलनाथ को लगाया गया है। कमलनाथ ही चंद्रशेखर राव से भी बातचीत कर रहे हैं। दोस्तों, अब ये भी समझ लीजिए कि एक कोर ग्रुप कांग्रेस ने बनाया क्यों, इसकी क्या जरूरत आ गई थी। दरअसल कांग्रेस संगठन में अधिकतर नेता इस वक्त युवा हैं और गठबंधन के संभावित साथी नेता काफी वरिष्ठ। Mamta कांग्रेस में सिर्फ Sonia Gandhi, Ahmed Patel और अशोक गहलोत के अलावा किसी से बात नहीं करती है। राहुल के बाद संगठन में सबसे वरिष्ठ नेता हैं के सी Venugopal, जो Mamta या Patnaik के मुकाबले काफी कम अनुभवी हैं। सपा, बसपा और राजद का नेतृत्व काफी उम्रदराज नहीं है, यानी युवा है। इसलिए Akhilesh, Mayawati और Tejashvi Yadav को राहुल, Priyanka और Jyotiraditya Scindia और Venugopal से बातचीत करने में कोई परेशानी महसूस नहीं होती है, इसलिए वो सीधे राहुल गांधी से बात कर लेते हैं। लेकिन क्षेत्रीय दलों के सीनियर नेताओं से बातचीत करने के लिए कांग्रेस ने अपने सीनियर नेताओं को लगाया गया है ताकि किसी तरह का कोई कम्युनिकेशन गैप न हो। हालांकि तेईस मई को बुलाई गई विपक्ष की संभावित बैठक पर संशय है। बैठक में Mamta का प्रतिनिधित्व नहीं होगा। स्टालिन खुद न आकर अपने प्रतिनिधि इलांगोवन को भेज रहे हैं। शरद पवार ने हामी नहीं भरी है। वहीं वामदलों का कहना कि सोनिया का न्योता अभी तक उनको नहीं मिला है, यानी विपक्ष के कई नेता अभी टाल मटोल कर रहे हैं, इसलिए तेईस मई की बैठक पर संशय के बादल हैं। वहीं विपक्ष की इस कवायद के बीच बीजेपी का दावा है कि वो खुद अपने दम पर तीन सौ सीटें ला रही हैं और उसे किसी के सहयोग की जरूरत नहीं है। अब देखते हैं कि तेईस मई को क्या नतीजे आते हैं। दोस्तों, SPECIAL Khabar देश दुनिया की ताजा तरीन और एक्सक्लूसिव डेवलपमेंट को सबसे पहले आप तक पहुंचाता है, इसलिए अपडेट न्यूज के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें।